यूपी के इसमें बहुत बड़ी खबर आ रही है जो हम आपको बता रहे हैं जी हाँ इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये है कि बसपा के नेता आप बसपा छोड़ कर समाजवधी पार्टी में शामिल हो रहे हैं जी हाँ यूपी में अकलेश यादो की लोग प्रियता इस कदर बढ़ गई है कि लोग अन्य पार्टीयां छोड़ कर समाजवधी पार्टी में शामिल हो रहे हैं बसपा पार्टी के पूर्व राष्ट्री महासचीव केके सचान और पूर्व विधायग मिथिलेश कटियार ने अब समाजवधी पार्टी का दामन थाम लिया है अकलेश यादों के नेत्रत में आस्ता जताते हुए बसपा छोड़ कर समाजवधी पार्टी की सदसिता ग्रहेंड कर ली है उन्होंने यहाँ भी बताए कि जिला पंचायक के पूर्व अद्धेक्ष राजे सोनकर भी सब परिवार समाजवधी पार्टी में शामिल हो गए हैं इस बात की जानकारी समाजवधी पार्टी ने ट्विट के जरिये दी और लिखा राश्ट्री अद्धेक्ष जी से भेंट कर समाजवधी नेतियों में आस्था जताते हुए पार्टी में शामिल हुए वरिष्ट नितागर्ण, डॉक्टर केके सचान, बस्पा स्रीमती मितलेस कटियार, पूरु विधायक स्रीमती रीना सोनकर, जिला पंचाय सदसि वहीं सपा में शामिल हुए लोगों ने अकलेश यादो को ये भरोसा दिलाया है कि वह 2022 में समाजवधी सरकार बनाने के लिए सबी समर्तों के साथ पूरी निष्ठा से काम करेंगे, अकलेश यादो ने भी ये उमीद जताई है कि बसपा के बड़े नेताओं के सपा में शा कुछ को सब्सक्राइब कीजी